Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे Number Analogy के प्रश्नों की। Number Analogy के प्रश्न दोस्तों सभी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं और ये एक ऐसा चैप्टर है जो कभी भी ख़त्म नहीं होता। यह बात आप जानते हैं क्योंकि इसमें नए नए लॉजिक पर संख्या बदल बदल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है बयासी दे रखा, बयासी से क्या करना है आपको छः बनाना है, बयासी से छः बनाना है। उसी तरीके से यहाँ पर जैसे बनेगा कि छिहत्तर से वो संख्या बना देंगे आप। तो बयासी से छः कैसे बना सकते हैं, देखिए तरीका क्या है। ये जो बयासी है इसमें आठ और दो दिया गया है। अगर मैं इस आठ में से इस आठ में से इस दो को क्या कर दूं माइनस, तो आठ में से दो माइनस कर दूंगा, आपको ये छः नहीं मिल जाएगा। उसी तरीके से क्या करेंगे दोस्तों, आप सात दे रखा है छः, सात लिखिए, सात में से क्या करेंगे छः को माइनस कर दीजिए, सात में से छः जाएगा कितना आ जाएगा एक। अब एक ऑप्शन में दे रखा है तो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा बिना किसी डाउट के, बिना किसी परेशानी के। तो यहाँ तक तो आपको समझने में अभी तक कोई परेशानी नहीं आई होगी, ठीक है। पहली संख्या में से मैंने दूसरी को माइनस कर दिया, ये संख्या मिल गई। पहली में से दूसरी को माइनस कर दिया, ये आपकी संख्या मिल गई, ठीक है दोस्तों। अब देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका ग्यारह है एक सौ बत्तीस और यहाँ पर दोनों ही जगह पर क्वेश्चन मार्क है। अब देखिए ग्यारह और एक सौ बत्तीस का रिलेशन हमें उस तरीके से बनाना है जिस तरीके से इन दोनों संख्याओं का रिलेशन बन जाए, यहाँ पर भी दोनों संख्याएं फाइंड हो जाएं। तो देखिए ग्यारह से एक सौ बत्तीस, तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि ग्यारह मल्टीप्लाई बारह, ग्यारह बारह का मल्टीप्लाई होता है एक सौ बत्तीस, ग्यारह बारह का मल्टीप्लाई, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, जो ग्यारह संख्या है पहली वाली उसका मल्टीप्लाई कहाँ पर हुआ है, उसके अगली संख्या से, ग्यारह के बाद जो बारह संख्या आ रही है उससे हुआ है। उसी तरीके से आपको ऑप्शन में बनाना है क्या दस का मल्टीप्लाई अगर मैं ग्यारह से करता तो एक सौ दस, उसके अगली संख्या से करता तो एक सौ दस आना चाहिए था, लेकिन यहाँ तो सौ दे रखा है, ये गलत। नौ है, नौ का मल्टीप्लाई उसके अगली संख्या से करूंगा दस से, तो नौ का मल्टीप्लाई दस से करूंगा नब्बे, बिल्कुल सही आंसर आपका, बिल्कुल सही। तेरह तेरह का मल्टीप्लाई होता है एक सौ उनहत्तर, गलत, तेरह का तेरह का नहीं, तेरह का बाद चौदह का बनना चाहिए, पंद्रह के बाद सोलह से बनना चाहिए, तो ये भी गलत। दूसरा ऑप्शन आपका सही आंसर है। उम्मीद करता हूं सभी की समझ में आ गया होगा। प्रश्नों को जब तक आप समझेंगे नहीं, यहाँ पर कौन सी संख्या आ जाएगी नौ और यहाँ पर कौन सी आ जाएगी नब्बे, तो जब तक आप प्रश्न को समझेंगे नहीं अच्छे तरीके से तो कैसे सॉल्व कर पाएंगे। इसलिए प्रश्न को एक बार ध्यान से समझने की जरूरत है, बस उसके बाद तो अपने आप होते चलेंगे। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है अठारह दे रखा है, पाँच दे रखा है, बारह दे रखा है, यहाँ पर क्या आएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर मैं आपको इस प्रश्न को बताऊं कि ये जो अठारह दे रखा है आप इसको क्या लिख सकते हैं, छः गुने तीन लिख सकते हैं।
लेकिन आपको पाँच चाहिए दोस्तों। ये बात आप कहेंगे कि सर हमें तो पाँच चाहिए, पाँच तो बनेगा नहीं छः गुने तीन करने से, ये तो मैंने छः के गुणनखंड कर लिए छः गुणे तीन, ठीक है, यहाँ तक कोई डाउट नहीं होगा। अब यहाँ पर जो छः है इसको आप क्या लिख सकते हैं, पाँच प्लस वन लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते इस छः को, और गुने तीन ये बाहर आ जाएगा। तो मैंने क्या किया, इस छः में से क्या कर दिया, इस छः के मैंने क्या कर लिया, पाँच प्लस एक में तोड़ लिया, तो पाँच एक प्लस में तोड़ लिया, मतलब इसका मतलब पाँच यहाँ दे रखा तो ये पाँच आपका यहाँ मिल गया। उसी तरीके से यहाँ पर इसके गुणनखंड कीजिए तो चार गुने तीन आएंगे, और जैसे मैंने चार में इस तरीके से तोड़ लिया छः को, उस तरीके में चार को भी तोड़ लूँगा तीन प्लस एक में तोड़ लूँगा कितनी, और मल्टीप्लाई ये थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ गया थ्री, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या आएगा थ्री आ जाएगा, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि सबकी समझ में प्रश्न बहुत अच्छे तरीके से दोस्तों आ गया होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका बारह दे रखा है, बीस दे रखा है, दोनों ही जगह पर क्वेश्चन मार्क है। दोनों जगह पर जब क्वेश्चन मार्क होता है तो सोचना थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्या होगा, लेकिन हम आपको तरीका बताएंगे। पहले तो आपको बारह दे रखा है, इसको लीजिए। बारह के आपने क्या किए गुणनखंड, तीन गुने चार आप इस बारह को लिख सकते हैं। इस बीस को क्या लिख सकते हैं, चार गुने पाँच आप यहाँ पर लिख सकते हैं। किसी को कोई डाउट है? आप कहेंगे सर हमें तो कोई डाउट नहीं है। लेकिन आपने गुणनखंड कैसे किए, आपने गुणनखंड कैसे किए, यहाँ पर बारह के गुणनखंड लिए तीन गुने चार, और यहाँ पर आपने बीस के गुणनखंड कर लिए चार गुने पाँच। लेकिन आपको समझने की ज़रूरत है अभी कैसे कि यहाँ पर पहली संख्या तीन है, यहाँ पहली संख्या चार, मतलब क्या हुआ प्लस का वन। यहाँ दूसरी संख्या चार है, यहाँ पर दूसरी संख्या पाँच, क्या हुआ प्लस का वन। पहली संख्या में भी प्लस वन हो रहा है, दूसरी में भी प्लस वन हो रहा है। इतनी बात क्लियर हुई। अब यहाँ पर जो संख्या आएगी, देखिए यहाँ पर जो पहली संख्या उसे मैंने एक जोड़ दिया, तो यहाँ पर जो पहली संख्या उसमें मैं एक जोड़ दूंगा तो चार में एक जोड़ूंगा पाँच आ जाएगा, क्लियर। यहाँ दूसरी संख्या में एक जोड़ा छः, ठीक है, जहाँ पर चार है, चार मैंने एक जोड़ा पाँच, तो पाँच में भी एक जोड़ दूंगा कितना आ जाएगा छः आ जाएगा, तो पाँच छः के कितना हो जाएगा तीस हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। तो पहली संख्या आपको तीस मिलेगी। तो ये देख लीजिए पहली संख्या किसमें तीस है, एक ही ऑप्शन है डी जिसमें पहली संख्या तीस है। समझ में आ गई बात। उसी तरीके से आप इस लॉजिक को भी बना सकते हैं कि यहाँ पहली संख्या पाँच है तो पाँच में एक जोड़ देंगे छः, यहाँ छः में एक जोड़ देंगे कितना सात, गुना कर दीजिए छः सत्ते कितना हो जाएगा बयालीस हो जाएगा। तो यहाँ पर बयालीस तो दे रखा दूसरी संख्या। तो सबकी समझ में प्रश्न अच्छे तरीके से आ गया होगा, किसी को भी प्रश्न में कोई भी डाउट नहीं होगा। अब देखेंगे दोस्तों अगला प्रश्न, अठारह प्रश्न है आपका। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, तैंतीस है, दस है, चौवन है, यहाँ पर क्या आएगा। देखिए यहाँ पर तैंतीस है और यहाँ पर क्या है दोस्तों आपका दस, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मुझे करना क्या है, ध्यान से समझने की ज़रूरत है। ध्यान से समझने कैसे कि मुझे तैंतीस बनाना है तो मैं तैंतीस कैसे बना सकता हूँ। अगर मैं तीन का मल्टीप्लाई ग्यारह से करूँगा, आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि तैंतीस हो जाएगा, ठीक है। और मैं इस ग्यारह को क्या लिख सकता हूँ, इस ग्यारह को आप लिख सकते हैं दस प्लस वन।
तो ग्यारह को मैं दस प्लस वन लिख दिया तो मुझे दस मिल गया ये वाला। ऐसा ही प्रश्न मैं एक बार करा चुका हूँ इसी वीडियो में, तो समझने में ज़्यादा परेशानी नहीं आई होगी। ठीक है, अब मुझे क्या करना पड़ा था, मैंने तो यहाँ पर तीन का मल्टीप्लाई ग्यारह से किया था तैंतीस, तो यहाँ कितने का मल्टीप्लाई कितने से करूँगा कि मेरा यहाँ पर चौवन आ जाए। ठीक है, तो आप बहुत अच्छे जानते हैं कि तीन का मल्टीप्लाई अगर आप अठारह से करेंगे तो अठारह त्रिक का कितना होता है चौवन। देखिए मल्टीप्लाई यहाँ भी तीन से किया, मल्टीप्लाई यहाँ भी तीन से होगा। ठीक है, मल्टीप्लाई यहाँ तीन से किया तो मल्टीप्लाई यहाँ भी तीन से होगा। यहाँ ग्यारह त्रिक का तैंतीस था, यहाँ अठारह त्रिक का चौवन है। ग्यारह को यहाँ पर मैंने दस प्लस वन में तोड़ लिया था, उसी तरीके से मैं अठारह को तोड़ लूँगा तो ये तीन गुने का बाहर है। अठारह को क्या लिख सकता हूँ मैं, सत्रह प्लस वन। पहली संख्या मैंने यहाँ पर दस ली थी तो यहाँ पहली संख्या में कितनी लूँगा सत्रह, यहाँ पर आ जाएगा सत्रह। बी ऑप्शन आपके क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि सभी को प्रश्न अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है दस का रिलेशन निन्यानवे से है, तो आप अच्छे से जानते हैं कि अगर आप दस का स्क्वायर करेंगे माइनस वन करेंगे आपको निन्यानवे मिल जाएगा, अच्छे से जानते हैं। तो पहली संख्या का स्क्वायर माइनस वन, यहाँ पर तो दोनों ही संख्या फाइंड करनी है। तो देखिए मैं अगर आठ का स्क्वायर करूँगा, यहाँ पाँच का स्क्वायर करूँगा तो पच्चीस माइनस वन चौबीस होता है, यहाँ पर पचानवे। आठ का स्क्वायर करूँगा, आठ अट्ठे चौंसठ, चौंसठ में से एक घटाऊंगा तो तिरसठ। तो ये ऑप्शन आपका सीधा सीधा सही हो गया, सीधा सीधा सही हो गया। छः का स्क्वायर करूंगा छत्तीस, माइनस वन करूंगा तो पैंतीस आना चाहिए। सात का स्क्वायर उनचास, माइनस वन करूंगा अड़तालीस आना चाहिए। तो ये गलत ऑप्शन दे रखे हैं, बी ऑप्शन सही हो गया। तो पहली संख्या आपकी क्या हो जाएगी आठ, और दूसरी संख्या क्या हो जाएगी आपकी तिरसठ। ये आपके प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ सबकी समझ में प्रश्न अच्छे तरीके से आ गया होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है बीस का रिलेशन दोस्तों ग्यारह से है, तो एक सौ दो का रिलेशन यहाँ पर क्या बनेगा। देखिए बीस का रिलेशन ग्यारह से, अगर मैं कहूँ कि इस बीस को लीजिए, इस बीस में आप दो से डिवाइड कर दीजिए, कितना मिलेगा दस। लेकिन हमको चाहिए ग्यारह, तो दस में अगर आप एक जोड़ देंगे तो आपको ग्यारह मिल जाएगा। ठीक है, उसी तरीके से एक सौ दो को लीजिए, इसको भी अगर आप दो से डिवाइड करेंगे तो कितनी बार में डिवाइड होगा, इक्यावन बार में। भाई डिवाइड होने के बाद जो संख्या आई है उसमें आपने एक जोड़ा है तो यहाँ पर भी आप एक जोड़ेंगे, तो इक्यावन में एक जोड़ देंगे कितना हो जाएगा, बावन हो जाएगा। बावन कहाँ पर है, पहले ऑप्शन में बावन दे रखा है। बताइए छोटा सा प्रश्न था, इसको तो समझने में कोई परेशानी आपको नहीं आई होगी। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, अब प्रश्न की मैं इसकी बात करूं तो यहाँ पर तो बड़ी बड़ी संख्याएं आपको दे रखी हैं, किस तरीके से हम लॉजिक फाइंड करेंगे। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, संख्याओं को यहाँ पर ध्यान से देखेंगे। जब संख्याओं को ध्यान से देखेंगे तो हमें क्या पता चलेगा कि यहाँ पहली संख्या छः है, यहाँ पहली संख्या पाँच, मतलब क्या हुआ माइनस वन। दूसरी संख्या चार है, दूसरी संख्या तीन है, क्या हुआ माइनस वन। तीसरी संख्या एक है, तीसरी संख्या जीरो हुआ है, क्या हुआ माइनस वन।
लास्ट वाली संख्या पाँच है, लास्ट वाली संख्या चार है, क्या हो रहा माइनस वन। तो सभी की समझ में आ गया। जो पहली संख्या है उनमें से सभी में से एक एक कम करके लिखा गया है यहाँ पर। तो यहाँ पर दोस्तों मैं क्या करूँगा, सात में से एक कम करके लिखूंगा छः आ जाएगा, आठ में से एक कम करके लिखूंगा सात, नौ में से एक कम करके लिखूंगा आठ और छः में से एक कम करके लिखूंगा पाँच। आगे आपका आंसर छः सात आठ पाँच, छः सात आठ पाँच, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूं कि सबकी समझ में प्रश्न बहुत अच्छे से आ गया होगा, किसी को भी प्रश्न में कोई डाउट नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है अठारह दे रखा है, एक सौ बासठ है, छत्तीस है, यहाँ पर क्या आएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पर अठारह का रिलेशन एक सौ बासठ से कैसे बनेगा। ये जो दोस्तों आपको अठारह दे रखा है, अगर आप इस अठारह का स्क्वायर कर दें तो अठारह का स्क्वायर कितना होता है, तीन सौ चौबीस। और इस तीन सौ चौबीस को अगर आप दो से डिवाइड करेंगे, तीन सौ चौबीस को अगर दो से डिवाइड करेंगे तो कितना मिलेगा आपको, एक सौ बासठ मिलेगा। ठीक है, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर क्या दे रखा है दोस्तों आपको, छत्तीस दे रखा है। तो इस छत्तीस का क्या करेंगे आप स्क्वायर, तो छत्तीस का स्क्वायर कितना होता है, बारह सौ छियानवे। यहाँ पर स्क्वायर में दो से डिवाइड किया, यहाँ भी मैं स्क्वायर में दो से डिवाइड करूंगा, कितनी बार जाएगा, दो छिक्के बारह, दो चौके आठ, एक बचेगा सोलह, दो अट्ठे सोलह, छः सौ अड़तालीस बार जाएगा। और छः सौ अड़तालीस कहाँ दे रखा है आपके डी ऑप्शन में, ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों सभी की समझ में प्रश्न अच्छे तरीके से आ गया होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन का बटाइए, ठीक है, ताकि सबसे वीडियो हमारी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।